हमारे यूट्यूब चैनल फिल्मो टीविया पर आपका स्वागत है अपना टाइम भी आएगा एक फैमिली ड्रामा शो था जो की जी टीवी पर 20 अक्तुबर 2020 को शुरू हुआ था और इस शो का आखरी एपिसोड 16 अक्तुबर 2021 को टेली कास्ट हुआ था इस शो की 297 अपिसोड बने थे और हर अपिसोड 24 मिनिट का होता था जिसे की शून्य स्कुयर प्रडक्शन्स ने प्रेड्यूस किया था इस शो की कहानी रानी की लाइफ से शुरू होती है रानी अपने स्कूल की टॉपर होती है और वो अपने भाई और दादी के साथ बलिया नाम के गाउं में रहती है उसके पापा शहर में रजावत फैमिली के लिए काम करते हैं वीर सिंग रजावत जैपूर का फेमस डॉक्टर होता है वीर की वजह से रानी का एकसिनेंट हो जाता है और वो उसे अपने घर ले जाता है वहाँ जाने पर रानी को पता चलता है कि उसके पापा को शराप पी कर चार लोगों पर गाड़ी चरहाने के जुर्म में कैद हो गई है रानी अपने पापा को बेकसूर साबित करने के लिए सारे सबूत इकठे करने लग जाती है और वो अपने सपनों को भूल कर अपने पापा की जगा रजावत फैमली के लिए काम करने लगती है कुछ समय के बाद जै कई बार रानी के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है और उसे ऐसे मंदर में बुला लेता है जहां बिन ब्याही लड़कियों की एंट्री बैन होती है लोगों के गुसे से रानी को बचाने के लिए वीर वहां उससे शादी कर लेता है लेकिन इस शादी के साथ ही उनकी लाइफ की मुश्किले बढ़ जाती है लेकिन शो के एंड में रानी और वीर को सब माफ करतेते हैं और उन्हें अपना लेते हैं वीर के रोल में थे फाहमान खान, रानी के रोल में थे अनुशका सेन और मेखरे और जै के रोल में थे समक्ष सूदी इस शो की लीड एक्ट्रेस मेगारे का ये कहना था कि उन्हें इस शो के खतम होने का कोई दुख नहीं है इस शो ने काफी हाईज और लोज का सामना किया लेकिन अब शो की तै की गई स्टोरी पूरी हो चुकी है और शो की पहले से तै की गई कहानी पूरी होने के बाद शो को ओफियर कर दिया गया इस शो की सभी एपिसोड यूट्यूब पर अवेलिबल हैं जिन्हें आप जब चाहें देख सकते हैं और ऐसे ही एक्साइटिंग वीडियो देखने के लिए फिल्म और टीविया को सब्सक्राइब करना ना भूलें